बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक में अपनी दमदार एक्टिंग की वजह से लाखों लोगों के दिलों पर राज करने वाले अभिनेता Irfan Khan आज हमारे बीच नहीं है, मगर उनकी जिंदा दिली ऐसी है कि वो आज भी लाखों लोगों के दिलों में जिंदा है। तकरीबन 4 साल पहले Irfan Khan ने Cancer के चलते अपनी जान गंवा दी थी। ठीक उसी तरह आज उनके एक अजीज मित्र, उनके बचपन के साथी सेवानिवृत्त आईपीएस अधिकारी हैदर अली जैदी की भी मौत हो गई। पूर्व IPS Haider Ali Zaidi लगभग 4 साल से Cancer से जंग लड़ रहे थे, जिसके बाद उन्होंने मंगलवार सुबह अंतिम सांस ली। IPS Haider Ali Zaidi additional police commissioner के पद से सेवानिवृत्त हुए थे। जैदी अपने हंसमुख मिजाज, मिलनसार व्यवहार और सबको साथ लेकर चलने के लिए मशहूर थे। आपको बता दें कि जयपुर कमिश्नरेट में एडिशनल कमिश्नर द्वितीय के पद पर डीआईजी हैदर अली जैदी रहे थे। जैदी इससे पहले साल 2014 से 2017 तक लंबे समय तक जयपुर कमिश्नरेट में डीसीपी ट्रैफिक भी रह चुके। उसके बाद आरएसी बटालियन के कमांडेंट और भरतपुर एसपी के पद पर भी तैनात रहे। Irfan Khan के साथ स्कूल और कॉलेज शिक्षा लेने वाले हैदर अली जैदी पढ़ाई लिखाई में शुरू से काफी अच्छे थे। उन्होंने इकोनॉमिक्स में पीजी करने के बाद rajasthan प्रशासनिक सेवाओं की तैयारी की और बतौर आरपीएस अधिकारी अपना करियर शुरू किया। rajasthan में विभिन्न पदों पर सेवाएं दी और आईपीएस बने। सेवानिवृत्त होने तक हैदर अली जैदी डीआईजी तक पहुंचे और एक के बाद एक जो भी उन्हें जिम्मेदारियां मिली उसमें काम, व्यवहार और सरसता के लिए उन्होंने अपनी विशेष पहचान बनाई। आईपीएस जैदी के अजीज मित्र और बाल सखा रहे Irfan Khan ने जब अंतिम सांस ली थी तब जैदी भरतपुर पुलिस अधीक्षक के पद पर सेवाएं दे रहे थे। दोनों की दोस्ती के किस्से भी बड़े मशहूर हैं। दोनों जब rajasthan कॉलेज में सेकेंड ईयर में पढ़ रहे थे उस वक्त हैदर अली जैदी को करंट लगा था। उस वक्त Irfan Khan ने अपनी सूझबूझ से उनकी जान बचाई थी। वहीं जब 2018 में Irfan Khan के Cancer से पीड़ित होने की जानकारी सामने आई थी तब हैदर अली उनसे मिलने इंग्लैंड गए थे और वहां कुछ दिन उनके साथ वक्त बिताया था। मगर अब दोनों ही साथियों ने बहुत कम समय के अंतराल में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। Bureau report, Punjab Kesari, Rajasthan.